PATNA city के आलमगंज थाना क्षेत्र के गंगाराम अस्पताल में प्रसूति महिला की मौत से गुस्साए परिजनों ने जमकर हंगामा मचाया। इलाज के दौरान प्रसूति की मौत से गुस्साए परिजनों ने नर्सिंग होम में जमकर तोड़फोड़ की, तो वहीं पेट्रोल छिड़ककर नर्सिंग होम में आग भी लगा दी, जिससे नर्सिंग होम में अफरा तफरी मच गई। घटना को अंजाम देने के बाद असामाजिक तत्व शव लेकर मौके से फरार हो गए। वहीं हंगामा, तोड़फोड़ और आगजनी की घटना को देखते हुए नर्सिंग होम के कर्मचारी भी मौके से फरार हो गए। स्थानीय लोगों द्वारा घटना की जानकारी पुलिस और फायर ब्रिगेड को दिए जाने के बाद फायर ब्रिगेड की टीम ने मौके पर पहुंचकर काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया।
नहीं था और सीरियस था और उसके मर जाने के बाद उसके परिजन तोड़ फोड़ किए हैं, सारा पूरा पैसा वैसा भी लूट लिए हैं, यहाँ का भी और मेडिसिन काउंटर का भी। और उसके बाद गाड़ी से पेट्रोल निकाल कर छिड़काव करके यहाँ आग लगा दिया।
कहाँ के पेशेंट थे?
क्या हुआ था, हुआ था
कितना की संख्या में था?
बाढ़ का
हम्म।
कितना की संख्या में सब थे?
संख्या करीबन 8-10 की संख्या में थे।
कहाँ का पेशेंट थे?
क्या हुआ था, कौन सा केस गड़बड़ हुआ था?
पेशेंट कहाँ के थे? किस चीज़ का इलाज करवाने आए थे?
पेशेंट बाढ़ के थे, बाढ़ के थे पेशेंट।
अच्छा,
बाहर के।
जी।
तो क्या हुआ था मतलब एडमिट यहाँ के दिन से थे वो?
एडमिट के लिए तो अब जानना पड़ेगा।
लगभग कितने दिनों से हो गए, ये जानकारी तो होगी ना आपको?
2 दिन।
अच्छा,
2 दिन से लोग था।
तो क्या उनका पेशेंट का तबीयत बिगड़ गया या डेथ कर गया?
वो महिला थी कि पुरुष थे?
क्या?
नहीं, महिला थी।
अच्छा, तो क्या वो डेथ,
महिला थी। क्या डिलीवरी केस था, क्या था?
हाँ, वही डिलीवरी पेशेंट थे।
उसी में।
तो क्या वो डेथ कर गई कि अभी है?
नहीं, वो डेथ कर गई।
है कोई इसमें पेशेंट मर गया है,
हाँ हाँ
अच्छा,
उसके FAIMILY वाला इसमें पेट्रोल छीट के आग लगा दिया। हम लोग सूचना मिला,
हाँ
गुस्से में
घटनास्थल पर समय से हम लोग आए, आग को काबू पा लिए, आग बुझा पूर्ण रूप से बुझा दिया गया है।
हाँ।
मतलब ये जो गुस्से में आक्रोशित लोग यहाँ पर आग लगा दिया यहाँ पर ही ना, तो क्या स्टाफ लोग का ये कहना है, क्या क्या क्षति हुआ यहाँ पर?
हाँ हाँ, स्टाफ लोग काना में ही है। हाँ, क्षति अब तो वही लोग ने बताएंगे, हम लोग क्या जानते हैं।
कितने दमकल की गाड़ियाँ आई थी?
दमकल गाड़ी 3 छोटी आई थी, 2 बड़ी गाड़ी।
तो ये जो आग लगा था किसमें आग लगा था, क्या चीज़ में?
ये हम लगता है ये काउंटर है पैसा वाला जो
मेडिसिन का काउंटर है क्या?
मेडिकल है सर,
मेडिसिन का।
मेडिकल काउंटर है।
दवाई दवाई वही सब थी।
हाँ हाँ,
आपका क्या नाम हुआ?
मतलब एक सेकंड रुकिए, एक सेकंड, क्या वजह है, कारण मतलब जो आप बता रहे हैं
हमारा नाम विनोद कुमार सिंह हुआ।
तू नीचे मगवा कर रखा है,
दोनों मामला क्या हमको
हम काम नहीं करें।
एक रख कर रहे हैं
दिख रहा है दोनों, आप यहाँ पर पहुँचे कैसे
जैसे
आधा
पहुँचे?
इन लोग का कहना है तो पेशेंट कोई मर गया था, ठीक है, पेशेंट मर गया तो वो लोग आक्रोश में आके इसमें पेट्रोल छीट के आग लगा दिया।
टका लोग करेगा।
बोला एक बार हम लोग भगाए, भाग गया, फिर दोबारा आया, पेट्रोल छीट के आग लगा दिया।
असामाजिक तत्वों द्वारा की गई आगजनी की इस घटना में लाखों की संपत्ति जलकर नष्ट हो गई। वहीं घटनास्थल पर मौजूद पुलिस ने नर्सिंग होम प्रशासन की शिकायत पर दोषियों की पहचान कर उनके खिलाफ कठोर कार्रवाई किए जाने का भरोसा दिलाया। हालांकि पुलिस ने वरीय अधिकारियों का हवाला देकर इस संबंध में कैमरे के सामने कुछ भी बोलने से सीधे तौर से इनकार कर दिया। फिलहाल पुलिस असामाजिक तत्वों की पहचान करने में जुटी है।